दोस्तों एपिसोड की शुरुआत में हमें जेल दिखाया जाता है, जिसके अंदर हमारे ben की ex celebrity girlfriend Jennifer Nocton red hot बनकर किसी से मिलने आई होती है। यहाँ पर जेनिफर को पुलिसमैन रोकता और बोलता है कि हमें आपकी मेटल डिटेक्टर से चेकिंग करनी होगी। तभी उसका हेड ऑफिसर आता और बोलता है, गधे, तुम्हें पता है ये कौन है? ये जेनिफर नॉक्टन है। इन्हें तो लोग एयरपोर्ट पे भी चेक नहीं करते और तुम चेक करने की बात करो, जाने दो लेकिन तभी वो ऑफिसर जेनिफर नॉक्टन को रोकता है, जिससे जेनिफर नॉक्टन की साँसें रुक जाती है। ऑफिसर बोलता है कि मैम, क्या आप मुझे अपना एक इंटरव्यू दे सकते हो? जिस पर जेनिफर नॉक्टन बड़ी खुशी से उन्हें इंटरव्यू देती है और उसके बाद वहाँ से निकल जाती है। यहाँ पर जेनिफर के जाते हैं पहला पुलिसमैन पूछता है, जेनिफर नॉक्टन उससे क्यों मिलने आते हैं जिसने जेनिफर को मारने की कोशिश की थी? जिस पर पहला पुलिसमैन बोलता है, क्योंकि जेनिफर एक बहुत ही अच्छे इंसान जिसके बाद हमें जेनिफर को दिखाया जाता है, जो कैप्टन नेमेसिस के सामने बैठी होती है। यहाँ पर नेमेसिस बोलता है, कैसी हो मेरी जान? और तुम्हें जो मैंने लाने के लिए कहा था, क्या तुम्हें वो मिला और तुम लेकर आई हो? जिस पर जेनिफर नॉक्टन कहती है हाँ बिल्कुल, लेकिन इसका करना क्या है? जिस पर कैप्टन नेमेसिस बोलता है कि तुम इसे टेबल के नीचे लगा दो और ऐसा बिहेव करो जैसे कि हमारे बीच में झगड़ा हुआ है और फिर नाराज़ होकर यहाँ से निकल जाओ, बाकी का मैं देख लूँगा। जेनिफर नॉक्टन ठीक वैसा ही करती है और अपनी कार में आकर बैठ जाती है। तभी जेल में एक जोरदार ब्लास्ट होता है और कैप्टन नेमेसिस बाहर आके जेनिफर नॉक्टन के सिक्योरिटी गार्ड को पकड़ता है और उससे कार की चाबियाँ लेकर उसे घायल कर देता है और फिर जेनिफर की कार में जाकर बैठ जाता है। यहाँ पर वो जेनिफर से पूछता है, जिस कॉन्कलेट को मैंने तुम्हें लाने के लिए बोला था, क्या तुम लेके आई हो? जिस पर जेनिफर बोलती है हाँ बिल्कुल। यहाँ पर कैप्टन नेमेसिस बोलता है कि कुछ ही देर में कैप्टन नेमेसिस वापस आने वाला है और उसके बाद वो कार लेकर निकल जाता है। फिर हमें ben को दिखाया जाता है। यहाँ पर ben बोलता है, Gwen अगर जेनिफर नॉक्टन ज़िंदा है तो हमें उसे बचाना होगा। वैसे हमारा रंगीला Kavin कहाँ है? यहाँ पर Gwen कहती है, पहली बात तो Kavin रंगीला नहीं है और वो अपना रस पैकेट पे काम कर रहा है। दूसरी बात, हो सकता है जेनिफर नॉक्टन खुद साथ दे रही हो कैप्टन नेमेसिस का। जिस पर ben बोलता है कि उसके ड्राइवर ने बताया था कि कैप्टन नेमेसिस ने उन दोनों को हैरान कर दिया और साथ में जेनिफर को भी। जिस पर Gwen बोलते हैं कि तुम ऐसे इंसान की गवाही पर विश्वास कैसे कर सकते हो जिसे कुछ याद ही नहीं। मान भी लो ben, जेनिफर ने ही नेमेसिस को भागने में मदद की है। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें जेनिफर को दिखाया जाता है। यहाँ पे जेनिफर बोलती है, चलो मेरे सपनों के राजकुमार कहीं दूर चल चलें, हम एक बीच पे जाएँगे और वहाँ पर खूब रोमांस करेंगे। जिस पर कैप्टन नेमेसिस बोलता है, लेकिन मुझे उससे पहले काम निपटाना है। जेनिफर बोलते हैं, कौन सा काम? जिस पर कैप्टन नेमेसिस बोलता है, ben को खत्म करने का काम। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें ben को दिखाया जाता है जो Gwen से पूछ रहा होता है कि हम यहाँ क्या कर रहे हैं इस बेजान सी जगह पर। जिस पर Gwen बोलती है, तुम्हारी प्यारी जेनिफर यहीं पली बड़ी है और जेनिफर के पेरेंट्स अभी भी यहीं पर रहते हैं। इसके बाद वो लोग जेनिफर की मॉम के पास पहुंचते हैं। Gwen को जेनिफर की मॉम मिल जाती है। यहाँ पर जेनिफर की मॉम ben को देखते हुए पहचान लेती है और बोलती है कि तुम तो वही एलियन बॉय हो। जिस पर ben कहता है, हाँ मैं वही हूँ, लेकिन मुझे आपकी बेटी के बारे में कुछ सवाल जिस पर जेनिफर की मॉम कहती है, वो सब बाद में, पहले मुझे कोई भयानक एलियन बन के दिखाओ।
पूछने हैं।
अगर तुम एलियन बनोगे तभी मैं तुम्हारे सवालों का जवाब दूँगी। और ben को ना चाहते हुए भी एलियन बनना पड़ता बेन खुद को ह्यूमंगसो में ट्रांसफॉर्म करके बोलता है कि बस तुम्हारे मन की हो गई, अब मैं वापस इंसान बन जेनिफर की मॉम कहते है कि कुछ करके तो दिखाओ पहले।
और है। जिस पर जाऊँ।
ben जेनिफर की मॉम का घर उठा के बोलता है, इतना काफ़ी है कि और भी कुछ करके दिखाओ। जिस पर जेनिफर की मॉम बोलती है, बस इसी तरीके से पकड़े रहो और फ़ोटो खिंचाने लगता बेन बोलता है, ठीक है, अब मैं वापस से नॉर्मल हो रहा हूँ।
है।
जिस पर जेनिफर की मॉम कहती है, जब तक तुम ऐसे एलियन बने रहोगे तब तक मैं तुम्हारे सवालों का जवाब देती रहूँगी। बेन बोलता है कि मैं इस बुढ़िया के दांत तोड़ दूँगा, जिस पर Gwen कहती है, बेन,
कुछ ही देर की बात है, ऐसे पकड़ो यहाँ पे जेनिफर नॉक्टन की मॉम बताती हैं।
कि वो बारह साल की थी जब घर छोड़ के गई थी और तब से मुझे उसके बारे में कुछ नहीं पता।
Gwen
बोलते अच्छा उसके पापा, जिस पर जेनिफर की माँ बोलती है, वो कुत्ता जेनिफर के पैदा होने से पहले ही भाग गया था। यहाँ पर बेन बोलता है, ये सब तो हमें पता है। जिस पर Gwen कहती है, आखिरी सवाल, क्या आपके पास जेनिफर की कोई चीज़ होगी? अगर जेनिफर की कोई चीज़ मुझे मिल जाए तो मुझे उसे ढूँढने में आसानी होगी। यहाँ पर जेनिफर की मॉम जेनिफर की पुरानी गुड़िया Gwen को देते हुए बोलती ये ले जाओ, वैसे भी ये मेरे लिए बेकार है। जिस पर बेन बोलता है कि चले Gwen. बेन और Gwen अभी कार में बैठे होते हैं, तभी जेनिफर की मॉम बाहर आती है और बोलती है, हे एलियन बर्ड, दोबारा आते रहना। जिसके बाद हमें जेनिफर को दिखाया जाता है जिसने अपना पूरा लुक ही चेंज कर लिया था। यहाँ पर जेनिफर स्मिथ से बोलते हैं कि तुम्हें भी अपने फेस के लिए कुछ करना चाहिए ताकि तुम्हें कोई आसानी से पहचान ना सके। जिस पर स्मिथ कहता है, मैंने उसके लिए कुछ सोच रखा है, कुछ बेहतर और खतरनाक। जिसके बाद हमें Gwen को दिखाया जाता है। Gwen जेनिफर की डोल की मदद से पता लगा लेते हैं कि इस समय जेनिफर कहाँ पर है और वो दोनों उस होटल तक पहुँच जाता है जहाँ पर जेनिफर और स्मिथ होता है। यहाँ पर Gwen एक रूम की तरफ़ पॉइंट आउट करके बोलते कि बेन, वो दोनों उसी रूम में। बेन तुरंत गू में ट्रांसफॉर्म होकर अंदर जाता है और डोर खोलता है।
Gwen
बोलते हैं, मैंने तुम्हें बोला था ना कि शोर मत करना बेन। जिस पर बेन बोलता है, सॉरी, गलती से मिस्टेक हो गई, और वो दोनों अंदर जाता है लेकिन अंदर कोई भी नहीं होता।
Gwen
Gwen यहाँ पर फिर से अपनी पावर का इस्तेमाल करती है और उसे पता चलता है कि वो दोनों यहीं पर है, लेकिन ठीक से कुछ ना पता कर पाने की वजह से Gwen कहती है, मैं जाके मैनेजर से बात करती हूँ, तब तो तुम इस रूम के अच्छे से छानबीन करो। और Gwen के जाते ही बेन छानबीन शुरू करता है। यहाँ पर बेन को कैप्टन नेमेसिस का गॉन्टलेट मिल जाता है, वो खुश हो रहा होता है। तभी कैप्टन नेमेसिस उस पर पीछे से हमला करता है और बेन कैप्टन नेमेसिस में हाथापाई होने लगते हैं।
और
यहाँ पर बेन बोलता है, मेरे पास इन सब चीज़ों के लिए टाइम नहीं है, और बेन अपने आप को क्लॉक वॉक ट्रांसफॉर्म करके जैसे कुटाई के लिए आगे बढ़ता है, जेनिफर उस पर पीछे से हमला कर देती है और बेन यहाँ पर सेट डाउन हो जाता है।
में Gwen
इतना शोर शराबा सुनकर तुरंत वहाँ पर पहुँचती है और बेन को ऐसी हालत में देखकर उसे जगाने की कोशिश करती है, लेकिन जब बेन कोई रिस्पॉन्स नहीं देता है तो Gwen बेन के ओमनिट्रिक्स पर ज़ोर से मारती है, जिससे बेन वापस से नॉर्मल हो जाता है। जिसके बाद हमें नेमेसिस को दिखाया जाता है। यहाँ पर नेमेसिस बता रहा होता है, जेनिफर जिससे हम मिलने जा रहे हैं वैसे तो वो जानवरों का डॉक्टर है, लेकिन वो सर्जरीज भी करता है। और स्मिथ के बेल बजाते ही डॉक्टर गेट खोलता है। यहाँ पर स्मिथ पूछता है, क्या तुम वो कर सकते हो जिस बारे में मैंने बात की थी? जिस पर डॉक्टर बोलता है, हाँ, लेकिन अगर मुझे अच्छे पैसे मिले तो। स्मिथ जेनिफर से बोलता है, क्या तुम कुछ पैसे अरेंज कर सकते हो जेनिफर? जिस पर जेनिफर कहती है, हाँ बिल्कुल। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें बेन को दिखाया जाता है। बेन की जब आंखें खुलती है तो उसे पता चलता है उसका एक हाथ टूट चुका है।
Gwen
बोलते हैं, वैसे तो डॉक्टर ने तुम्हें आराम करने के लिए कहा, लेकिन मुझे पता है कि तुम केस को पूरा करे बिना मानोगे नहीं, इसीलिए मैंने Kavin की मदद से जेनिफर का फोन हैक किया
और हमें पता चला कि जेनिफर ने एक बहुत ही बड़ी अमाउंट डॉक्टर रैमडाल के अकाउंट में जल्द ही ट्रांसफ़र किया है, इसीलिए हम सीधा उनके क्लिनिक जा रहे हैं। क्लिनिक पहुँचने पर बेन स्मोंग फायर बनकर दरवाजे को गलाते हुए जब वो लोग क्लिनिक के अंदर जाते हैं तो उन्हें पता चलता है कि वहाँ कोई नहीं है। लेकिन वहाँ पर बहुत ही बुरी स्मेल आ रही थी। यहाँ पर Gwen बोलती है ये स्मेल तो ब्लड की है।
जैसा कि
कि स्मिथ एक क्रिमिनल है तो वो आम डॉक्टर के पास तो जा नहीं सकता। बेन बोलता लगता है मैंने उसकी ज़्यादा ही पिटाई कर दी। कूल। जिसके बाद वो बोलता चलो कम से कम डॉक्टर से तो मिले। लेकिन जब वो लोग डॉक्टर को देखने चाहते हैं तो वो मरा पड़ा हुआ होता है। जिसके बाद फिर से हमें जेनिफर को दिखाया जाता है जो स्मिथ को जब खाना खिलाने की कोशिश कर रही होती है तो स्मिथ काफ़ी गुस्से में होते हैं। यहाँ पर जेनिफर
को स्मिथ डांट देता है, जिसके बाद जेनिफर उन्हीं शब्दों का इस्तेमाल करती है जो कभी मेरी गर्लफ्रेंड किया करती थी कि तुम मुझसे प्यार नहीं करते, कोई मेरी परवाह नहीं करता। जिस पर स्मिथ कहता है कि मुझे तुम्हारी परवाह है।
जिस पर जेनिफर कहते हैं कि सब कुछ भूल जाओ और चलो हम कहीं दूर निकल चलें।
जिस पर स्मिथ कहता है नहीं, हम पुलिस वालों को तो चकमा दे सकते हैं लेकिन Tennyson को नहीं।
और बस इसीलिए Tennyson का खत्म होना जरूरी है।
स्मिथ अपनी पट्टियाँ उतारता है और पूछता है जेनिफर मैं कैसा लग रहा हूँ?
जेनिफर बोलते हैं तुम बिल्कुल ठाए लग रहे हो और वो दोनों एक दूसरे को किस करने जा ही होता है। तभी एक कार वहाँ पर आकर रुकती है और उसमें बैठा इंसान बोलता है क्या आपको मदद चाहिए? स्मिथ बोलता है जेनिफर तुम यहीं रुको, मुझे एक मैसेज छोड़ना है अपने दुश्मन बेन के लिए। और यहाँ पर स्मिथ कार वाले के पास जाकर कार वाले को मार देता है।
जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें Gwen को दिखाया जाता है। यहाँ पर Gwen बताती है कि अब मैं जेनिफर का ऑरा नहीं कर पा रही हूँ, ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि जेनिफर खुद से ही दूर होती जा रही है।
ट्रैक
हे बेन, तुमने स्टॉकहोम सिंड्रोम के बारे में सुना है? स्टॉकहोम सिंड्रोम में शिकारी को ही अपने शिकार से प्यार होने लगता है।
ऐसा ही कुछ जेनिफर के साथ हुआ है। स्मिथ जब जेल में था तो वो बहुत बार उससे मिलने आती थी।
जेनिफर पे स्मिथ का जुनून सवार था, तभी बेन को कार रोकनी पड़ती है क्योंकि रास्ते में कार में किसी की लाश मिली होती है। Gwen जब पुलिसमैन से बात करने जाती है तो पुलिसमैन उसे पहचान लेता है और एक पर्ची थमाता है। यहाँ पर बेन के पास जब जाती है तो बेन बोलता है आज तक हम जिन एलियन से लड़े उन्हें कुछ ना कुछ चाहिए होता है, चाहे वो दुनिया ही जीतनी क्यों ना हो।
Gwen लेकिन इस
स्मिथ बेवजह इन लोगों को क्यों मार रहा है, उसे क्या चाहिए? जिस पर Gwen कहती है तुम बेन, ये पर्ची उस कार में से मिली, इसमें एड्रेस लिखा है कि स्मिथ कहाँ जा रहा है और उसने तुम्हें ओपन चैलेंज किया है। पर बेन ये एक जाल है जिस पर बेन कहता है लेकिन हम फिर भी जाएँगे।
जिस
इसके बाद हमें सीधा कैप्टन नेमेसिस टावर दिखाया जाता है और Gwen जब टावर के अंदर जाते हैं तो Gwen जेनिफर की डोल से उनका पता लगाने की कोशिश करती है, लेकिन Gwen को कुछ पता नहीं चलता।
बेन
Gwen बोलती माफ करना बेन, मुझे जेनिफर का पता नहीं चला। जिस पर बेन बोलता कोई बात नहीं, उनका पता लगाना ज्यादा मुश्किल नहीं होगा।
स्मिथ
ने हमारे लिए काफी निशान छोड़े। इसके बाद हमें स्मिथ को दिखाया जाता है जो लोगों को मारता हुआ जा रहा होता है, जिसके पीछे Gwen और बेन भी होते हैं। यहाँ पर बेन और Gwen के सामने अब तीन लिफ्ट्स होती है। यहाँ पर Gwen को समझ में आता तो यहाँ पर Gwen जेनिफर की डोल का इस्तेमाल करती है और उसे पता चल जाता है कि कौन सी सही लिफ्ट है। Gwen बोलती है बेन वो दोनों बीच की लिफ्ट से गए, लेकिन बेन के हाथ में तभी बहुत जोर का दर्द होता है।
Gwen
बोलती है कि बेन तुम इस हालत में नहीं हो कि लड़ सको, तुम यहीं रुक जाओ।
तुम
जिस पर बेन कहता है जेनिफर खतरे में और मैं उसे बचा के रहूंगा। और वो दोनों लिफ्ट लेकर निकल जाते हैं। जिसके बाद हमें जेनिफर और स्मिथ को दिखाया जाता है जो अपना आर्मर
लड़ाई के लिए तैयार कर रहा था, तभी जेनिफर को ben बोलता है, जेनिफर यहाँ आ जाओ, हम तुम्हें बचा लेंगे। जिस पर जेनिफर कहते हैं, तुम्हें समझ में नहीं आता, मैं उससे प्यार करती हूँ और तुम निकल जाओ यहाँ से। तभी स्मिथ ben पर हमला करता है।
पर Gwen ठीक समय पर ben को बचा लेती है और उससे बचाने के लिए आगे खड़ी हो जाती है, लेकिन यहाँ पर स्मिथ के हमले से Gwen घायल हो जाती है।
ben तुरंत Gwen के पास जाता है और Gwen को साइड में ले जाकर बोलता है, माफ़ करना Gwen, ये मेरी गलती थी, लेकिन अब मैं तुम्हें यहाँ से निकालूंगा। Gwen बोलती है, मुझे पता है। और यहाँ पर ben तुरंत अपने आप को ईटल में ट्रांसफॉर्म कर लेता है। ben के ईटल में ट्रांसफॉर्म होते स्मिथ अपना बेस्ट शॉट मारता है, पर जब ben को उससे कुछ नहीं होता तो स्मिथ उसके ऊपर पूरा छत स्मिथ खुश होने लगता है कि उसने ben को मार दिया, लेकिन ben तभी सारी चीज़ों को खाता हुआ बाहर निकलता है और उस पर हमला करता है, जिससे वो घायल हो जाता है।
और गिरा देता है। लेकिन
लेकिन स्मिथ एक बार फिर उठता है और ben से लड़ने जाता है, लेकिन यहाँ पर ben उसे पकड़ लेता है। स्मिथ को हारता देख जेनिफर स्मिथ का कवच पहनकर ben पर हमला करने लगते हैं, लेकिन ben उसके हमले का कोई जवाब नहीं देता, जिससे ben घायल होकर वापस से इंसान में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। ben के इंसान में ट्रांसफॉर्म होते जेनिफर रुक जाती है, लेकिन स्मिथ बोलता है कि अगर तुम इसे खत्म कर दोगी तो हम दोनों एक हो जाएंगे।
ये सुनकर जेनिफर अपना बेस्ट शॉट फिर से ben की तरफ मार पाते, उससे पहले ही Gwen आकर उसे हिट करती है।
अब
जेनिफर Gwen को मारने के लिए बढ़ती है। यहाँ पर Gwen उसको इलेक्ट्रिक शॉक देते हैं, जिससे यहाँ पर जेनिफर घायल हो जाती है।
स्मिथ तुरंत दौड़कर जेनिफर के पास जाता है और ben Gwen के पास। यहाँ पर स्मिथ जेनिफर से बोलता है, जेनिफर ये लोग फिर से मुझे जेल में डाल देंगे, लेकिन मैं बोल दूंगा कि मैं तुम्हें ले आया था और एक बार फिर से सब कुछ सही हो जाएगा, मैं वापस
जेनिफर फिर से बाहर आऊंगा और तुम मेरा वेट करना, जिसके बाद वो खुद को सरेंडर कर देता है।
और दोस्तों इसके साथ ही एपिसोड यहाँ पे खत्म हो जाता है। आपको एपिसोड कैसा लगा जरूर बताएं। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले। Thanks for watching, sayonara.